ये वद्पा इसके साथ जो लगा देगा देना और येप्लीकेटर इसको आपको लगा देना है और ये टूप को इसको इनस के आप पर पटी motion होने के बाद इसको इधर थोड़ासा गिला करके और थोड़ाए सा बीख्त करके यादि थोड़ा सा tube को आपको बाहर निकाल देना है और फिर आप जब लगाने का अशान हो सकता है तो तो थोड़ा से tube को lubricate कर देना है और फिर इसको इधर लगाना है ये लगाने से आपका दर्ध, जलन और bleeding का होने के chances को कम करने की हम कोशिश कर सकते हैं चौथी जो medicine है एलेंटोईन और जिंक ऑक्साइड है यह दो medicine skin को protect करता है राशिस और बहुत बार जो irritation इचिंग रहता है उसको भी कम करने का आपको मदद करता है यदि यह medicine आपको लगाना नहीं जम रहा है तो इनल डाइलेटर से या फिर आप फिंगर पे भी लेके वो एक से दो सेंटीमेटर थोड़ा सा अंदर लगा देना यदि आपको रिजल्ट नहीं मल रहा है तो आपको लंबे टाइम तक यह ointments को यूज करने के बाज़ा है आपको डॉक्टर को दिखा के उसके guidance में यूज करना चाहिए यह ointment को यूज करने के बाद इसका जो अप्लिक दिए इसे क्लिक किजिए डाइट का वीडियो बहुत ही यूसफुल वीडियो और इससे आपका 80-90% प्रॉब्लम काफी अधक सौल हो सकता है तो यह वीडियो पूरा आन तक देखिए जिससे आपको यूसफुल इंफॉर्मेशन डाइट के बारे में कानपान के बारे में मि आपके प्यार और मोटिवेशन से हम ऐसे वीडियो और अच्छे से बना पाएगे लाइक शाय सब्सक्राइब जरूर कीजिए